हाय एवरीवन, आज हम इस वीडियो में, आज आप सभी को पता है सेवन अक्टूबर को पेपर हुआ है और काफ़ी दिनों बाद हुआ है। तीस सितंबर को पेपर हुआ था, एक अक्टूबर को पेपर हुआ था, उसके बाद कोई पेपर नहीं था। आज पेपर दोबारा से स्टार्ट हुआ है सात अक्टूबर को। अब ये पूरे वीक चलेगा, इस पूरे वीक आपका SSC MTS का एग्जाम चलने वाला है। और ये first shift, second shift, third shift, तीन शिफ्ट में आज का पेपर हुआ है। इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, देखो एक अक्टूबर की जो शिफ्ट में सवाल पूछे गए थे बहुत ज़्यादा इररेलेवेंट क्वेश्चन थे। तो क्या क्वेश्चन आज भी इररेलेवेंट आए या रेलिवेंट आए उसके बारे में तो हम बात करेंगे। पेपर का लेवल कैसा रहा है, जो आपकी शिफ्ट है उसका पेपर का लेवल कैसा रहा है, one first shift, second shift, third shift, तीनों का हम बात करेंगे। कितने क्वेश्चंस आपके जीके में डुएबल हैं और कितने क्वेश्चन आपके इंग्लिश में डुएबल हैं, ठीक है। और बेसिकली उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉप बात करेंगे कि कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपको अपकमिंग अगर आपका एग्जाम है तो आपको करनी चाहिए। लेकिन एक यहाँ पर मैं आपको बात बता दूं, अगर आपके पेपर में पाँच दिन या पाँच दिन से कम है तो आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू मत करो, इस वीडियो को यहीं पे बंद करके आप इस वीडियो को मत देखो, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में पाँच दिन है, अब पेपर में क्या पूछा जा रहा है क्या नहीं पूछा जा रहा वो उस चीज़ से आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। क्योंकि अब नई चीज़ें जब पढ़ने जाओगे तो आपको एंजाइटी होगी और आपको लगेगा मैं मैंने तो ये नहीं पढ़ा, मैंने तो वो नहीं पढ़ा। तो जितना अभी तक पढ़ा है उसके बेसिस पे ही जाओ। तो अगर आपके पेपर में पाँच दिन या पाँच दिन से कम है तो आप इस वीडियो को आगे मत देखो, ठीक है। अब आपके पास टाइम नहीं है नई चीज़ें पढ़ने का, अब आपके पास है कि जो आपने पढ़ा है उसी को रिवाइज करो। फालतू में आप अगर मैं बता दूं चार टॉपिक बताऊं और उसमें से दो टॉपिक आपने पढ़े ही ना हो तो आप जो जिस रिदम से पढ़ाई कर रहे हो उस रिदम से पढ़ाई भी ना कर पाओगे। तो आप इस वीडियो को वही देखो जिनके पेपर में पाँच दिन से ज़्यादा है, दस दिन है, पंद्रह दिन है, बीस दिन है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मॉक नहीं दे रहे हो तो मॉक देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी तो मेमोरी बेस्ड टेस्ट भी आ गए हैं जो एमटीएस के पेपर हो रहे हैं, तो आप जाके टेस्ट बुक पे मॉक दे सकते हो और लगभग 800 प्लस एग्जाम्स के मॉक आप टेस्ट बुक के एक सब्सक्रिप्शन लेके दे सकते हो। आपको अलग-अलग एग्जाम के लिए अलग-अलग सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ेगा। तो अभी तक आपके पास टेस्ट बुक का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो ले लो। आपने जो पी वाई क्यू है, मेमोरी बेस्ड टेस्ट है, वो टेस्ट बुक से लगा सकते हो, ठीक है। और जब आप लगाओगे तो काफ़ी आपका जो इम्प्रूवमेंट है जो पी वाई क्यू के थ्रू, मॉक टेस्ट के थ्रू, असली चीज़ें हमें एनालिसिस जब भी कर पाते हैं जब हम मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर लगाते हैं। अभी इसका आ, जो ईयरली पास है सिक्स हंड्रेड एट रुपये में है और अगर आप कोड यूज करोगे डी के ट्वेल्व तो आपको थर्टीन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और देखो मैं एक बात जानता हूँ कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो आपके पास एस आपके पास टेस्ट बुक का सब्सक्रिप्शन होना ही चाहिए, मैंडेटरी है। चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं, रिलेवेंट या इररिलेवेंट। तो देखो इस चीज़ पर मैंने आपको पहले भी एक बात बताई थी जब एक अक्टूबर का पेपर हो गया तो मे बी मैंने दो अक्टूबर को एक वीडियो डाली थी, क्योंकि बहुत सारे लोग लोग परेशान थे। तो मैंने एक बात बोला था कि 80 परसेंट चांस आपके जो हैं वो हैं आपके 70 to 80 percent chance relevant आने के, अगली आने वाली शिफ्ट हैं जो रिलेवेंट आएंगी, और 20 से 30 परसेंट चांस है कि आपकी इररिलेवेंट आएंगी। तो मैंने उस वक्त भी आपको एक बात बोली थी कि आप या तो इररिलेवेंट सोच के ये 20 परसेंट के चक्कर में आप पढ़ो मत, या आप ये रिलेवेंट सोच के 70 से 80 परसेंट चांसेस है कि रिलेवेंट क्वेश्चन पूछे जाएँ आने वाली शिफ्ट में, आप पढ़ लो। तो देखो वही हुआ, आज की तीनों शिफ्ट में से एक भी शिफ्ट कोई बच्चा ये नहीं कह सकता जो पढ़ के गया है कि भाई मैं पढ़ के गया हूँ, पेपर में पता नहीं क्या पूछ लिया। देखो दो चार पाँच छः सवाल इररिलेवेंट हो सकते हैं, वो चार सवाल पांच सवाल भी अगर इररिलेवेंट है तो वो हमारी शिफ्ट ऐसी नहीं मानी जाएगी कि इररिलेवेंट सवाल पूछ लिए पूरी शिफ्ट में। देखो इररिलेवेंट शिफ्ट जब मानी जाती है जब दस पंद्रह क्वेश्चन ही बकवास पूछ लिए, दो चार क्वेश्चन तो ऐसे ऐसे हमेशा से पूछता ही है, ऐसे सवाल पूछेगा जो शायद नहीं पता हो, अगर तुक्का मारा और सही चला गया तो वो बात अलग है। बहुत कम बच्चों को उनके आंसर्स पते होते हैं, पता होते हैं। तो जो आज तीनों शिफ्ट आई हैं वो रिलेवेंट आई हैं। और देखो सत्तर से अस्सी परसेंट चांस मैं फिर कह रहा हूँ कि रिलेवेंट शिफ्ट आने के ही हैं। तो अगर आप एमटीएस के लिए बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हो तो पढ़ते रहो, बिल्कुल अपना मोरल डाउन करने की जरूरत नहीं है कि यार रिलेवेंट क्वेश्चन आएंगे नहीं आएंगे। देखो हो सकता है कि आपकी शिफ्ट मतलब कोई ऐसी शिफ्ट आए जिसमें क्वेश्चन फिर से वैसे पूछ लिया जाए जैसे एक अक्टूबर को, लेकिन उसके चांसेस कम है। हमेशा हमको उसको प्रायोरिटी देना चाहिए जिसके चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो ये चीज़ पे ध्यान रखो। अब थोड़ा सा लेवल के बारे में बात कर लेते हैं। फर्स्ट शिफ्ट में आपका जो जीके है वो बिल्कुल डुएबल है, पंद्रह से सोलह क्वेश्चन, और जो थोड़ा जीके अच्छे से पढ़ रहे हैं जिनका टाइम हो गया वो लगभग बीस क्वेश्चन भी आज करके आए हैं, ठीक है। बाईस तेईस क्वेश्चन उन्होंने अटेम्प्ट किए हैं जिसमें से अठारह उन्नीस बीस उनके सही हैं, लेकिन ऑन एन एवरेज पंद्रह से सोलह क्वेश्चन मॉडरेट, मतलब पंद्रह से सोलह क्वेश्चन आपके डुएबल आए। और जी इंग्लिश आपकी जैसी आ रही है वैसी ही आई है, इजी I है, ठीक है। जो मैंने थर्टी फाइव रूल कराए हैं वो इंपॉर्टेंट है ही हैं, वो वहाँ से पढ़ के जाओगे तो मोस्ट ऑफ द सवाल लगा ही लोगे। और जो मैंने आपको पीडीएफ दी है ये आप कहीं और से भी पढ़े हो, ऐसा नहीं है कि मैंने पीडीएफ दी है तो वहीं से आ रही है। अगर आप कहीं से भी पढ़े हो तो बुक ऐप आसान आ रही है, ठीक है। बुक ऐप वहाँ से जो पीडीएफ दी है उससे बाहर नहीं आ रही है। और अगर आप कहीं और से भी बुक ऐप अच्छे से पढ़े हो तो आपकी बुक ऐप फंसेगी, ये चीज़ याद रखो, ठीक है। आपकी शिफ्ट इंग्लिश की, इंग्लिश तीनों में इजी आ रही है, और जीके ऑन एन एवरेज मॉडरेट, मतलब कि मॉडरेट ही रही है आपकी तीनों शिफ्ट में। अगर तीनों शिफ्ट में जैसे सेकंड शिफ्ट में सोलह सत्रह क्वेश्चन डुएबल रहे हैं तो ये भी मॉडरेट ही रही है, और आपके इंग्लिश में तेईस से लेके चौबीस क्वेश्चन डुएबल रहे हैं। तो बेसिकली कोई बच्चा तेईस कर पा रहा है, कोई चौबीस कर पा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा आप अगर इंग्लिश में थोड़ा सही स्कोर करते हो तो एक या दो क्वेश्चन में फंसोगे, मेरे कहने का मतलब ये है। और थर्ड शिफ्ट भी डुएबल रही है। बहुत सारे लोगों ने बोला कि भैया पंद्रह सोलह क्वेश्चन हमने एक राउंड में किए हैं। एक एक भाई से बात हो रही थी, उसने सत्रह क्वेश्चन एक राउंड में किए हैं। एक ने बताया है कि उन्होंने अठारह क्वेश्चन एक राउंड में किए हैं, एक ने फोर्टीन क्वेश्चन बताया था। तो देखो डिफरेंट वेरी करता है कि आप कितने टाइम से पढ़ रहे हो या आपका पढ़ा हुआ आया या नहीं, तो उस पर वेरी भी करता है। लेकिन शिफ्ट में ऐसे फालतू सवाल नहीं पूछे गए हैं कि जो बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस सवाल हो, ठीक है। तो जो आपके सवाल हैं वो रिलेवेंट आए हैं, इनसे यही सीखने को मिलता है कि आप पढ़ते रहो, जैसे पढ़ रहे थे वैसे मेहनत करते रहो। अब हम मेन बात कर लेते हैं जिसके लिए आपने ये वीडियो देख रहे हो, वो है हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो देखो फ्रॉम the day one आपसे एक बोलता आ रहा हूँ, फोक डांस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फोक डांस आपको करने ही चाहिए और डीपली करने चाहिए फोक डांस, ठीक है। जो मैंने आपको कराया है फोक डांस वो पूरे कर लेना, दो पार्ट में हमने करे थे, एक फोक डांस और एक फोक डांस पार्ट टू लेके आया था जिसमें क्लासिकल डांस और फोक डांस मिक्स था, तो वो कर लेना। अगर आप खुद किसी और टीचर से पढ़ें तो उनको अच्छे से पढ़ लो, अच्छे से रिवाइज कर लो, फोक डांस से आपके सवाल बन रहे हैं। उसके बाद उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका सेंसिस 2011। सेंसिस 2011 अच्छे से पढ़ लो, डीप में पढ़ लो, ठीक है। जितना मैंने कराया है आपको उतना भी कर लोगे तो आपका काम हो जाएगा। हो सकता है कि एक परसेंट ऐसा हो कि वहाँ से सवाल ना फंसे, क्योंकि एक सवाल ऐसा आया आज की एक शिफ्ट में कि जो मैंने उस सेंसस में नहीं कराया है। तो देखो सेंसस के सवाल आपको कहीं और से भी मिलते हैं तो वहाँ से भी कर सकते हो, और वरना आप जितना मैंने कराया उतना कर लो या किसी भी टीचर से पढ़ो। मैं बेसिकली ये बता रहा हूँ कि देखो पढ़ना तो आपको सब कुछ है, किन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है वो बात कर लेते हैं, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका, जल्दी जल्दी हम डिस्कस कर लेते हैं। मैंने आपको देखो एक टॉपिक बताया था हिमालय, ठीक है, माउंटेन वगैरह करके हिमालयाज के बारे में पढ़ने के लिए बोला था, तो ये पढ़ पढ़ ही लिया होगा, तो इसका अच्छे से रिवीजन कर लेना। CM and governor most important है, फ्रॉम द डे वन बोलता आ रहा हूँ, ठीक है, जब से पेपर स्टार्ट हुए हैं सीएम एंड गवर्नर। उसके बाद आपका जितना क्लासिक फोक डांस इंपॉर्टेंट है उतने ही क्लासिकल डांस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लासिकल डांस देखो ये भी पूछ लिया जाएगा कि ये क्लासिकल डांस सपोज पूछ लिया जाए कि कथकली कहाँ का है, ठीक है, तो ये तो बहुत कॉमन क्वेश्चन हो गया। क्लासिकल डांस और उसके डांसर्स पता होने चाहिए, ऐसे भी सवाल बने बन रहे हैं आपकी शिफ्ट्स में, लेकिन आपको क्लासिकल कौन सा डांसर कौन सा क्लासिकल डांस करता है ये भी पता होना चाहिए। और जैसा मैंने आपको बताया कि घराना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपका फंडामेंटल ड्यूटीज को थोड़ा अच्छे से पढ़ लो पॉलिटी में, फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़ लो पॉलिटी में, आर्टिकल पढ़ लो पॉलिटी में, सोर्स पढ़ लो पॉलिटी में, ठीक है। अभी के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपकी जो छोटी छोटी डायनेस्टी हैं, जो मैंने आपको नॉर्थ और साउथ डायनेस्टी पीडीएफ दी है वो पढ़ लो। जैसे बर्दना डायनेस्टी है, उसमें हमने बहुत सारी डायनेस्टी के बारे में बात की है, चोला डायनेस्टी, चालुक्य डायनेस्टी, तो वो पीडीएफ अच्छे से कर लेना, ठीक है, वो पीडीएफ अच्छे से कर लेना। उसके बाद है आपका टेलीग्राम पे आपको वो पीडीएफ मिल जाएगी। उसके बाद गांधी जी के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, गांधी जी के बारे में अच्छे से पढ़ लेना। मैंने हिस्ट्री के लेक्चर में आपको अच्छे से पढ़ाया, उतना पढ़ लोगे काम हो जाएगा। उसके बाद टेम्पल पढ़ लेना, और टेम्पल में थोड़ा सा इनके टाइप्स पढ़ लेना, फॉर्म्स टाइप्स पढ़ लेना, जैसे कि नॉर्थ में कौन सा टेम्पल होता है, तीन स्टाइल होती है ना, नॉर्थ साउथ और एक मिक्स होता है। जो नॉर्थ का टेंपल होता है उसकी शेप कैसी होती है, साउथ का कैसा होता है, तो थोड़ा सा उसे अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद स्पोर्ट्स तो इम्पोर्टेंट है ही। अगर हम करंट अफेयर की बात करें, अगर हम करंट अफेयर की बात करें, करंट अफेयर की, तो स्पोर्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और थोड़ा सा डब्ल्यू पी एल के बारे में पढ़ लो, थोड़ा सा I P L के बारे में पढ़ लो, आपको स्पोर्ट्स सारा पढ़ना है, ठीक है। लेकिन मैं आपको कुछ टॉपिक बता रहा हूँ, जैसे डब्ल्यू पी एल है, I P L है, या कोई चैंपियन क्रिकेट, मतलब बेसिकली स्पोर्ट्स में क्रिकेट को थोड़ा अच्छे से कर लेना, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, है ना। और उसके बाद एक लेक, डैम, नेशनल पार्क, इन तीन टॉपिक में से आपकी शिफ्ट में एक सवाल बनने के मैक्सिमम चांसेस हैं कि इन तीन टॉपिक से एक सवाल आपकी शिफ्ट में बन सकता है, चाहे वो नेशनल पार्क से पूछ लिया जाए या डैम से या लेक से, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। बुक्स एंड ऑथर आपको पहले से बताता आ रहा हूँ कि बुक्स एंड ऑथर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बुक्स एंड ऑथर इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपका बायोलॉजी में बात करें तो विटामिन्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, विटामिन्स एंड मिनरल्स, किसकी डेफिशिएंसी से क्या बीमारी होती है ये आपको पता होना चाहिए। विटामिन्स एंड मिनरल्स के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। विटामिन्स मैंने आपको बायोलॉजी के लेक्चर में कराई हैं, जो Complete Biology उसमें मिनरल्स नहीं कराई, तो मिनरल्स आप कहीं और से कर लेना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं स्कीम की, तो देखो स्कीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कर लेना स्कीम। उसके बाद है आपका आ, स्कीम हो गया, नॉर्थ साउथ डायनेस्टी हो गई। आपको मैं ये भी बोलता आ रहा हूँ मौर्यन पीरियड, देखो हो सकता है कि मौर्यन पीरियड से आपकी सवाल, देखो एक ही सवाल आएगा, या तो मौर्यन पीरियड से आएगा या गुप्ता डायनेस्टी से आएगा या इंडस वैली सिविलाइजेशन से आएगा। इन तीन टॉपिक से मिलके एक सवाल आने के चांसेस आपके शिफ्ट में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमिक्स में, इकोनॉमिक्स में एक तो मैंने आपको वो बताया है कि कौन सा कैपिटल एक्सपेंस है, कौन सा रेवेन्यू एक्सपेंस है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा जीडीपी जीएनपी के बारे में पढ़ लेना, जीडीपी जीएनपी इनके बारे में पढ़ लेना। इकोनॉमिक्स में बेसिकली जितना मैंने आपको कराया है वो लेक्चर मोर देन इनफ है। उसके बाद देखो हमने, मैंने आपको हिस्ट्री के लेक्चर में कराए थे समाज, सोसाइटीज कराई थी, जैसे प्रार्थना समाज है, आर्य समाज है, ब्रह्मो समाज है, और उसके फाउंडर कराए हैं, वो कहाँ पर फाउंड हुई, कौन सी ईयर में फाउंड हुई, वो कराई है। तो वो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसे पढ़ लेना। और देखो मैंने जो फिजिक्स का लेक्चर कराया उसमें वेक्टर और स्केलर क्वांटिटी के बारे में भी जिक्र किया था, तो बेसिकली फिजिक्स का लेक्चर जितना मैंने कराया एटलीस्ट उतना तो कर ही लेना, ठीक है, उतना मोर देन इनफ रहेगा आपके लिए। और ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप देखो जितना पढ़ो, पढ़ना आपको सब है, लेकिन इन सब चीज, इन सब टॉपिक्स को एकदम घोल के पी जाओ, अच्छे से घोल के पी जाओ, है ना। और यहाँ पर हम क्वेश्चन शेयर नहीं करेंगे, ना ही हम और किसी वीडियो में करते हैं।
और अब एक इम्पोर्टेंट बात कर लेता हूँ, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक तो हमने बात कर ली। देखो मैंने एक व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड किया है आपको कि अपना आपकी शिफ्ट कैसी आई, आपने कितना अटैम्प्ट किया, अगर आप टॉपिक बताना चाहते हो, क्वेश्चन बताना चाहते हो तो वो भी बता सकते हो, लेकिन अपना फीडबैक जरूर शेयर किया करो। ये मैंने आपको बोला है वो नंबर देके। अब उस नंबर पर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, मोर देन 200 300 प्लस मैसेज हैं, रिव्यू के नहीं, ठीक है, फीडबैक जो देते हैं उनको तो चलो मैं देखता हूँ, लेकिन बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं कि भैया मेरा मार्क्स स्टक हो गया है, मेरा चौदह नवंबर को पेपर है या मेरा दस नवंबर को पेपर है या मेरा बीस अक्टूबर को पेपर है, मुझे मार्गदर्शन कर दो, मेरे को गाइड कर दो, मेरे को ये समझा दो भैया, मेरे को ये समझा दो। आप अपनी जगह सही हो, है ना, लेकिन आप थोड़ा सा मुझे समझो भाई। मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत हो, जिसको हम मानते हैं कि तो हमें लगता है यार ये थोड़ी सी बता देगा तो हम शायद सही कर लेंगे, लेकिन मैं आपसे एक बात बताता हूँ, मैं ये अपना एक जॉब है जो वो कर रहा हूँ अभी। मैंने आप अगर व्हाट्सएप चैनल से जुड़े हुए हो तो मैं आपको बताऊँ, मैं अभी जीडी का जो क्लासेस आएंगी अभी कुछ टाइम बाद जीडी की क्लासेस आने लगेंगी आपको, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, और ऐसा नहीं है कि वो जीडी की क्लासेस होंगी, आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो उन क्लासेस को देख लेना, वो मोर देन इनफ रहेंगी। इस तरह से मैं कंटेंट प्रिपेयर कर रहा हूँ, है ना, उसमें काफ़ी मेहनत लग रही है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं सिंगल हैंडेडली मैनेज कर रहा हूँ चीज़ों को, ठीक है। हमारा एक पेड ग्रुप भी चलता है टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप पे भी मैं एक्टिव रहता हूँ और लोगों से भी बात कर रहा हूँ जिनका पेपर हो रहा है, उनकी फीडबैक भी देख रहा हूँ। तो भाई मैं सच बता रहा हूँ, मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलता कि मैं आप लोगों का रिप्लाई कर पाऊँ, तो मैं दिल से आप सभी से सॉरी मांग, मांग रहा हूँ। आज एक दो, एक दो मैसेज मैंने ऐसे देखे जो पहले तो उन्होंने बोला था कि भैया आप हमको ये बता दो, और मैंने उनका मैसेज सीन नहीं किया। दो तीन घंटे चार घंटे बाद उनका कुछ बहुत बदतमीजी वाले मैसेज आए, है ना, कि आप जवाब नहीं दे रहे हो, आप ये वो। मैं सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस नहीं करना चाहूँगा। तो मैं आपसे बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि आप मुझे भी समझो भाई, है ना। अभी मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि मेरे, मेरे साथ बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें मैं सब सिंगल हैंडेडली हैंडल करता हूँ सारी चीज़ें, उसमें बहुत सारी चीज़ें मैनेज कर रहा हूँ, तो नहीं सब लोगों का रिस्पॉन्ड कर पाता, तो वो चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी थोड़ा बहुत। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और ख्याल रखिए अपना।